एक तरफ जहां देश भर में लोग बॉलिवुट सितारों के फैंस होते हैं उन्हें परदे पर हिरोईक काम करते देखते हैं तो दूसरी तरफ कई बार देश के असली हीरोज कुछ ऐसा कर दिखाते हैं कि दुनिया भर में भारत का नाम गुझे जहां यही कहलाते हैं हिंदुस्तान के रियल नायक ऐसी ही एक हीरो है कश्मीर की जर्नलिस्ट यना मीर यना मीर ने यूके की पार्लियमेंट में बेबाकी से बयान देते हुए ये कह दिया कि मेरा होम टाउन कश्मीर है और मैं अपने भारत में बहुत सुरक्षित और आजाद महसूस करती हूँ यना ने यूके के MPs के सामने कहा कि मैं पाकिस्तान की मलाला यूसफजाई नहीं हूँ ना ही मैं मलाला बनूंगी क्यूंकि मेरा देश मुझे आजादी देता है यना ने कहा कि मैं कभी भी आपके देश में आकर शरण नहीं मांगूंगी, जिहां अपने कश्मीर पर अपने हिंदुस्तान पर हिंदुस्तानी होने पर किया यना ने गर्व To conclude, I am not a Malala Iusuf Zai. I am not a Malala Iusuf Zai. Because, because I am free and I am safe in my country India, in my homeland Kashmir, which is part of India. I will never, I will never need to run away from my homeland and seek refuge in your country. Honorable and peace. यना का ये वीडियो तब वाइरल हो रहा है जब फिल्म आर्टिकल 370 बॉक्स ओफिस पर जबरदस्त रिस्पॉंस हासिल कर रही है आर्टिकल 370 कश्मीर से 370 हटा देने की कहानी है आर्टिकल 370 कश्मीर में होने वाली हिंसा की कहानी है इस फिल्म को तो लोग बेहत पसंद कर ही रहे है लेकिन साथ साथ कश्मीरी इंडियन ज भूबदारी पे हो रही है फाइनल काट निउस्टिस्क